टॉपिक या इस विषय की प्रासंगिकता और बढ़ जाती है, क्योंकि देश आज भी युवा है, युवाओं का देश कहा जाता है और स्वतंत्रता संग्राम में भी युवाओं का बड़ा महत्वपूर्ण योगदान रहा है। और ये जो परिपाटी क्रांतिकारियों ने हमारे देश को दी है, हमें दी है, हमारे आने वाले जनरेशन्स को दी है, वह निश्चित ही एक हमारे लिए गर्व का विषय भी है और हमें इसे ठीक से आगे चलाना भी है। यह भी हमारी ओर से एक एश्योरिटी हमें अपने देश और समाज को देना चाहिए। जब यंग लोग या युवा लोग जब कोई एक नई सोच के साथ आगे बढ़ते हैं तो क्रांति आती है, क्रांति होती है और जब तक क्रांति नहीं होती है तब तक कुछ नया नहीं होता है। कुछ नया करने के लिए क्रांति आवश्यक है और युवाओं से अधिक क्रांति कोई कर नहीं सकता है। क्रांति से तात्पर्य यहाँ पे बस आप युद्ध या इस तरह से कुछ न सोचें, या मानसिक क्रांति भी हो सकती है, सांस्कृतिक क्रांति भी हो सकती है, वैचारिक क्रांति भी हो सकती है। यहाँ पे वैचारिक क्रांति की बात करूंगा मैं। किस प्रकार विचारों की प्रासंगिकता बढ़ते हुए विचारों ने देश को एक राह दिखाई, देश को एक देश में एक लहर दौड़ी और युवाओं ने उसे हाथों हाथ उठाया और इस समय हम एक स्वतंत्र देश में देश के निवासी के रूप में रह रहे हैं। विषय बड़ा ही गूढ़ है, बड़ा ही महत्वपूर्ण है कि राष्ट्र के निर्माण में युवाओं का योगदान क्या रहा है, क्या होगा, क्या होना चाहिए, क्या है। इन सारी चीज़ों को, इन तीनों पहलुओं को छूता हुआ मैं आपसे चर्चा करूंगा। युवका करने निर्माण जवानी जागा करती है, नित करने को बलिदान जवानी जागा करती है। जब कंस और रावण से अत्याचारी होते हैं, दुर्योधन दुशासन जैसे व्यभिचारी होते हैं, अन्यायों से पीड़ित हो जनता जब चिल्लाती है, शिशुपाल सरीखे उच्छृंखल अधिकारी होते हैं, तब बन करके भगवान जवानी जागा करती है। भगवान श्री कृष्ण की बात हो रही है। अभी हमने हाल ही में जन्माष्टमी का पावन त्यौहार मनाया है। तब बन करके भगवान जवानी जागा करती है। चाहे हम कौरवों या महाभारत का हम युद्ध देखें या रामायण देखें, वहां युवाओं की भागीदारी हमको दिखती है। बचपन से अगर हम सीरियल देखते आ रहे हैं तो हमें युवाओं की भागीदारी दिखती है और देश की स्वतंत्रता में भी युवाओं की भागीदारी देखने को मिली है। चाहे वो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई हों, चाहे वो मंगल पांडे हों, चाहे वो तात्या टोपे हों, चाहे वो भगत सिंह हों, चंद्रशेखर आज़ाद हों, खुदीराम बोस हों, पंडित बिस्मिल हों, भगत सुखदेव राजगुरु को कौन भूल सकता है, स्वामी विवेकानंद हों। तो ऐसे महापुरुषों, ऐसे युवाओं का यह देश है, ऐसे युवाओं ने इस देश को पाला पोसा और बड़ा किया है। उनके त्याग और बलिदान के परिणाम स्वरूप यह देश हमारे सामने खड़ा है। और हम देश को क्या देते हैं, हमें देश को नई दिशा कैसे देनी है? देश हमें देता है सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखें। देश हमें देता है सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखें। हमारी सबकी मंशा होती है कि हमने, सरकार ने हमें ये नहीं दिया, सरकार ने हमें वो नहीं दिया। हमने कभी ये नहीं देखा है कि हमने देश को क्या दिया है, हमें देश को क्या देना चाहिए। क्या हम देश को देने के लिए तैयार हैं? क्या हम देश को अपना समय दे सकते हैं? क्या हम तन मन धन देने को तैयार हैं? स्वतंत्रता संग्राम के क्रांतिकारियों ने तो तन मन धन जीवन सब कुछ राष्ट्र के नाम पे न्यौछावर कर दिया। नमन उन्हें मेरा शतबार, नमन उन्हें मेरा शतबार। बढ़ते कदम न रुकते जिनके, प्रलय मसल देते यूँ तिनके, आग लगा देते जो शशि में देखा करता है संसार, नमन उन्हें मेरा शतबार, नमन उन्हें मेरा शतबार। उन क्रांतिकारियों को नमन है जिनके कारण आज हम यूथ फोरम में बैठ के, Bharat Youth Forum के इस लाइव सेशन में मैं इतने शांति से अपने कमरे में बैठ के और आप अपने कक्ष में बैठ के हम इसको देख सुन सक पा रहे हैं, या उन्हीं क्रांतिकारियों के बलिदान के परिणाम स्वरूप है। सूख रही है बोटी बोटी, मिलती नहीं घास की रोटी, गढ़ते हैं इतिहास देश का, सहकर कठिन क्षुधा की मार, नमन उन्हें मेरा शतबार, नमन उन्हें मेरा शतबार। महाराणा प्रताप की बात कर रहा हूँ मैं। सूख रही है बोटी बोटी, मिलती नहीं घास की रोटी। कितना बड़ा त्याग रहा है इस देश को बचाने के लिए। युवाओं ने, तत्कालीन युवाओं ने इस राष्ट्र को बचाने के लिए कितना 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 यत्न किया है, कितना प्रयास किया है, अपने प्राणों को न्यौछावर किया है, कितनी तपस्या की है, तब जाकर यह देश हमारे सामने खड़ा है। और जब यह देश हमारे सामने खड़ा है तो इस देश के, जैसे हम अपने अधिकारों की बात करते हैं, हम अपने कर्तव्यों की भी तो बात करें कि हमारे कर्तव्य क्या हैं इस राष्ट्र और इस समाज के प्रति। हम कितने लोग अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं। प्रश्न इसमें आने शुरू हो रहे हैं। पारस जी वाजपेयी का प्रश्न है कि युवाओं की भूमिका आत्मनिर्भरता में भी प्रमुख है, निश्चित ही है। भाई देश युवाओं का है, हम कहते हैं कि देश युवाओं का है, युवा देश है, युवा देश की बड़ी शक्ति है।
और कितने आक्रमण हुए देश पे, कितने आक्रांताओं ने इस देश को लूटने का प्रयास किया, कितनी बार देश के युवाओं ने, तत्कालीन राजाओं ने, तत्कालीन क्रांतिकारियों ने अपने देश और समाज की रक्षा करने के लिए कितने यत्न किए, कितने प्रयास किए, कितने संघर्ष किए, तब जाकर यह भारत आज खड़ा है, तब जाकर आज भारत में हम निश्चिंत होकर बात करते हैं, तब जाकर हम त्यौहार मना पाते हैं। हमने कई लुटेरों को सहा है, लेकिन हम चुप नहीं बैठे हैं। देश में कई आक्रांताओं ने आक्रमण किए, मुट्ठी भरी आक्रांता थे, परंतु हमारे देश की जो एकजुटता थी उसमें वैमनस्य के कारण उन्होंने हमारे देश को लूटा। मुट्ठी भर आक्रांताओं ने अनगिन अत्याचार किए, आत्मशून्य दिग्भ्रमित हमी ने उन्हें कई उपहार दिए। महाभारत की लाज न समझे लड़े मरे भाई भाई, जाग उठी है तरुणाई। वह युवा शक्ति अब जाग उठी है। और जब हमारे अंदर यह सेंस क्रिएट होता है कि this is this is our nation and I have to work for this nation, it is my moral responsibility to work to work towards our society, towards our people, to make them happy, to create that environment which is good for everyone, जो सबके लिए ठीक हो। सबका, हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास हो, वह कैसे हो? हम इन आक्रांताओं से तो बचते बचते आ गए हैं। तब युद्ध बाहरी आक्रांताओं से था, आज युद्ध आंतरिक आक्रांताओं से है। हो सकता है आगे चलकर यह युद्ध स्वयं से भी हो, लेकिन देश देश ही रहेगा। Nation first, everything is secondary. राष्ट्र प्रथम का मंत्र हमें धारण करके आगे बढ़ना है। और जब जब इन आक्रांताओं के आक्रमण हुए तब तक कुछ ना कुछ युवाओं ने ऐसी एक पहल की, क्रांतिकारियों का एक ऐसा जत्था आगे बढ़ा और उनसे संघर्ष किया, उनको पछाड़ा, महाभारत की जगत प्रतिष्ठा को बचाया और हमें गौरवान्वित होने का मौका दिया। कईयों के प्राण भी चले गए। जब गजनी के आक्रमणों का आतंक समाया हो, जब सोमनाथ के मंदिर ने सम्मान लुटाया हो, जब दुष्ट मोहम्मद गोरी से जयचंद मिले जाकर, जब चिता जलाकर सतियों ने शमशान रचाया हो, तब बनकर के चौहान जवानी जागा करती है। पृथ्वीराज चौहान की बात कर रहा हूं मैं। जब गजनी के आक्रमणों का आतंक समाया हो, जब सोमनाथ के मंदिर ने सम्मान लुटाया हो, जब दुष्ट मोहम्मद गोरी से जयचंद मिले जाकर, जब चिता जलाकर सतियों ने शमशान रचाया हो, तब बन करके चौहान जवानी जागा करती है, युग का करने निर्माण जवानी जागा करती है। तो युवाओं हमें युग का निर्माण करना है। युवजनों जागो जगाओ देश, तज विद्वेष। हमें एकजुट रहना है और एकजुटता के साथ इस देश का निर्माण करना है। निश्चित ही आत्मनिर्भरता में युवा को आत्मनिर्भरता का मंत्र स्वयं धारण करना होगा। जो न्यू नॉर्मल की बात हम कर रहे हैं कि आगे इस पोस्ट कोविड एरा जो आत्मनिर्भरता का एक मंत्र माननीय प्रधानमंत्री जी ने जन जन तक पहुंचाया है, हम युवाओं तक पहुंचाया है, उसका अर्थ क्या है? उसका अर्थ यह है कि हमें आत्मनिर्भरता को स्वयं हासिल करना है। अपना हाथ जगन्नाथ, हमें अपने हाथों को संबल प्रदान करना है, हमें अपनी भुजाओं को संबल प्रदान करना है, हमें अपना रास्ता स्वयं भी बनाना है। स्टार्टअप का युग है, युवाओं के पास ऐसे विचार आते हैं, बड़े अनोखे अनोखे विचार आते हैं, और उन विचारों को अगर हम स्टार्टअप को बिजनेस के रूप में कन्वर्ट करते हैं तो यह भी एक तरीके से राष्ट्र पुनर्निर्माण का कार्य होगा, जिससे कि हम अधिक से अधिक लोगों को रोजगार दे सक पाएंगे और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जैसे बढ़ेगा वैसे देश में आत्मनिर्भरता आएगी। अधिक से अधिक उद्योग, उद्योग धंधे स्थापित किए जाएंगे, जिससे चीन जैसी महाशक्ति से हम लड़ने के लिए तत्पर हैं। हम युद्ध के स्तर पे भी मजबूत हैं और हम आर्थिक युद्ध के अवसर पर भी मजबूत रहे हैं। और आर्थिक अवसर हम कैसे उपजाएं या आर्थिक अवसरों के द्वारा हम कैसे युद्ध कर सकते हैं, हम कैसे स्वयं को संबल कर सकते हैं, इसके लिए हमें स्टार्टअप्स की ओर जाना ही पड़ेगा। और यही कारण है कि जो विजन है देश के प्रधानमंत्री का, हमारे नेतृत्व का, उसने एमएसएमई सेक्टर में और स्टार्टअप सेक्टर में अपार संभावनाएं देखी हैं और उनमें अधिक से अधिक फंड रिलीज करने की बात की है। ध्रुव जी का प्रश्न आया है कि भाई साहब, आज की युवा पीढ़ी का कुछ प्रतिशत वामपंथियों एवं धर्म के ठेकेदारों से प्रेरित हो रहे हैं, राष्ट्र विरोधी गतिविधियों को बढ़ावा दे रहे हैं, इन समस्याओं का क्या हल है? शिक्षा, उत्तर है शिक्षा। सबसे बड़ा उत्तर है शिक्षा। अगर हम शिक्षा ठीक से ग्रहण करेंगे, ठीक से शिक्षित होंगे, अपनी राष्ट्रवादी सोच के साथ आगे बढ़ेंगे, अपने देश को अपना देश मानेंगे, हम भारत को भारत माता मानेंगे, तो हमें कोई वामपंथी नहीं डिगा पाएगा। और वामपंथी भी तो इसी देश में है।
वो भी भारत के ही संतान है। यह कुछ ऐसा ही है कि दो बेटे हैं, एक बदमाश है और एक अच्छा है। मुझे कहानी याद आती है, इसी वामपंथी जो प्रश्न आया है उससे संबंधित एक कहानी है। एक परिवार में एक महर्षि आए और उस परिवार में दो बच्चे थे। एक बच्चा बड़ा ही शरारती, बदमाश, उद्दंड था। एक बड़ा ही नेक, मिलनसार, सुंदर, सुशील, नम्र था। दोनों बच्चों ने ऋषि महर्षि को जैसे ही प्रणाम किया, जो नेक, सुशील, ईमानदार था, सज्जन था, उसको ऋषि महर्षि ने आशीर्वाद दिया, उजड़ जाओ, उजड़ जाओ। और जो बदमाश था, उद्दंड था, उसको आशीर्वाद दिया, बने रहो, बने रहो, बने रहो। बच्चों के माता पिता को बड़ा जिज्ञासा हुआ और उनको लगा कि शायद ऋषि ऋषि महर्षि से कुछ भूल हो गई है, कुछ गलती हो गई है, शायद वो समझ नहीं पाए कि कौन सा बच्चा बदमाश है और कौन सा बच्चा अच्छा है, और उन्होंने अच्छे को बुरा आशीर्वाद और बुरे को अच्छा आशीर्वाद दे दिया है। उनके मन में एक जिज्ञासा उत्पन्न हुई। जिज्ञासा उत्पन्न होते ही उन्होंने पूछ लिया। महर्षि ने कहा, ठीक तो बोला है, जो बुराई है वो बसी रहे एक ही जगह पे, और जो अच्छाई है वो उजड़ जाए, वो जगह जगह फैले, देश के कोने में, विदेश के कोने कोने तक पहुंचे। अच्छी चीजें देश के कोने कोने, विदेश के कोने कोने, विश्व के कोने कोने तक पहुंचे। तात्पर्य है, हमें उन्हें सही डायरेक्शन में लाना पड़ेगा। हम अपने राष्ट्रवादी भावनाओं के साथ, राष्ट्र प्रथम के मंत्र के साथ अपना काम करते जाएंगे तो निश्चित ही एक दिन उनको भी वापस आना पड़ेगा, क्योंकि वो भी इसी मिट्टी के संतान हैं। भले वो न मानते हो, लेकिन उनके मन में ये बात तो होगी कि हम भी इसी धरा में जन्मे हैं, इसी धरा की मिट्टी से उपजे अन्न को खाया है, इसी धरा का पानी पिया है। तो उनके अंदर भी राष्ट्रभाव तो होगा ही, भले वो भटकावे में जा सकते हैं, लेकिन हम उन्हें ला भी सकते हैं। वो आएंगे भी, बस हमारा काम है कि हम राष्ट्र पुनर्निर्माण के कार्यों में लगे रहें और आगे बढ़ते रहें। तो युवाओं ने किस प्रकार अब आगे भविष्य में क्या करना है, पोस्ट कोविड भी एक प्रश्न आया था कि कोविड के पश्चात, कोविड के बाद क्या-क्या समस्याएं, अपॉर्चुनिटीज आफ्टर कोविड नाइनटीन क्या-क्या हैं। There are ample of opportunities available in this post Covid era. Like we are in this live session, And everyone is interacting. They are uh, from different places. They are not able to meet each other, but they are able to see each other. They are, they can easily interact with each other. They can share their views. They can get solution of their problems. So this facility is there. This is a type of innovation. Students have to move towards innovation and inventions. जो नई शिक्षा नीति आई है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में युवाओं को राष्ट्र पुनर्निर्माण के लिए कैसे कृत संकल्पित किया जा सकता है, वह उसमें बहुत अच्छी तरह देखा जा सकता है। उसमें शोध को बढ़ावा दिया गया है, खेल कूद को बढ़ावा दिया गया है। शोध से हमारी एनालिटिकल स्किल इंप्रूव होगी, खेल कूद से हमारा शारीरिक स्ट्रक्चर जो है इंप्रूव होगा, बॉडी हमारी स्ट्रांग बनेगी। स्टडी जो है लोकल लैंग्वेजेस में करना है, अपनी मातृभाषा में करना है, जिससे हमारा अध्ययन सुदृढ़ होगा, विषय पे पकड़ मजबूत होगी, क्योंकि हम आसानी से चीजों को समझ सक पाएंगे। तो ऐसे कई चीजें हैं जिन्हें हमें ध्यान में रखना है और स्टार्टअप्स के क्षेत्र में अपार संभावना है जिसमें हमें आत्मनिर्भरता प्राप्त करनी है। पारस जी का आया कि आत्मनिर्भर भारत कैसे बने, आत्मनिर्भरता क्या है? Self reliant India. हमने चीन से व्यापार संबंध लगभग बंद करने जैसा कर दिया है। भारत एक बहुत बड़ा मार्केट है, विश्व का एक बहुत बड़ा मार्केट है भारत। चीन को इसी मार्केट से कमा के, यूएस इसी मार्केट से कमा के अपने आप को गौरवान्वित और अपने आप को विश्व की बड़ी शक्ति के नाम से जनवाते हैं, जानने के लिए मजबूर करते हैं। आज हिंद महासागर में भी हमारी सेना, हमारी नौसेना मुस्तैद है, वहां से कोई घुसपैठ न हो जाए, कोई व्यापारिक गतिविधि न हो सक पाए, रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए हैं चाइना के ऊपर। हमने सारे व्यापारिक चीजें, लगभग व्यापारिक संपर्क संबंध बंद करने जैसा कर दिया है। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर हमने देखा है कि चाइनीज राखी का बहिष्कार हुआ है, चाइनीज राखी नहीं बिकी है, जिसके चलते और भारतीय व्यापारियों ने चीन की इस हरकत को समझ लिया है और समझने के पश्चात यह डिसाइड किया है, यह निर्णय लिया है कि चीन के इस वस्तुओं को हम नहीं बेचेंगे और उनका पूरा माल वापस लौटा दिया है कि आपका माल नहीं बिक रहा है, कृपया अपना माल ले जाएं। जो भी एडवांस में ले रखा है सबने अपना माल वापस कर दिया है। यह आत्मनिर्भरता की ओर हमें लेके जा रहा है। अब यहां पे अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है क्योंकि हम युवाओं को, हम युवा भविष्य के नागरिक नहीं हैं, हम आज के नागरिक हैं, हम देश के वर्तमान के नागरिक हैं। देश के नीति निर्देश, निर्देशों को निर्धारित करने में हमारा बड़ा महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि हम मत देते हैं, हम वोट देते हैं।
हम एक अच्छा लीडरशिप चुनते हैं जो हमारे लिए, हमारे देश और समाज के लिए काम करता है, के लिए उपयोगी होता है। तो यह चीज जो है वो अति महत्वपूर्ण की चीज है कि आत्मनिर्भरता हमें प्रत्येक क्षेत्र में लाना है। जो देश में कोविड के चलते जो माइग्रेशंस हुए हैं, आपने देखा कि शहरों से एक बहुत बड़ा लॉट गांवों की ओर माइग्रेट हुआ है। जो हमारे श्रमिक विस्थापित हुए हैं, गांवों की तरफ गए हैं, और भारत गांव में बसता है, भारत को गांव का देश कहा जाता है। लगभग सत्तर प्रतिशत के आसपास आबादी, जनसंख्या देश की गांव में निवास करती है। आज भी गांवों को मजबूत करना है। आधार मजबूत रहेगा तो देश मजबूत रहेगा, आधार मजबूत रहेगा तो शाखाएं मजबूत रहेंगी, तना मजबूत रहेगा, पत्ती मजबूत रहेगी, फल मजबूत रहेगा। अतः जड़ का मजबूत होना नितांत आवश्यक है। युवा मित्रों, यह समय परीक्षा का समय है जब हमें देश और समाज के लिए कुछ करना है। जैसा कि अनादिकाल से हम देख रहे हैं, देश के युवाओं ने इस राष्ट्र के लिए किया है और राष्ट्र के निर्माण के लिए बहुत बड़ा त्याग भी किया है। उस त्याग को ध्यान में रखते हुए हम अपनी जिम्मेदारियों को समझें और हम यह निर्णय लें कि हमें किस प्रकार आत्मनिर्भरता प्राप्त करनी है, हम किस प्रकार से ग्रामीण क्षेत्रों को संबल प्रदान कर सकते हैं, किस प्रकार से ग्रामीण क्षेत्रों में फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स लगाई जा सकती हैं, किस प्रकार से हम सप्लाई चेन में काम कर सकते हैं, किस प्रकार हम उत्कृष्ट खेती के लिए काम कर सकते हैं। खेती जो आज मैन पावर के लिए तरस रही है, क्योंकि किसान अब अपने खेतों में मजदूर बन चुका है। कारण यह है कि किसान का बेटा किसान नहीं होता, किसान का बेटा थोड़ी पढ़ाई करने के पश्चात शहर चला जाता है, वहां पे छोटी मोटी नौकरी कर लेता है। यह उनकी समस्या है। परंतु अगर वह किसान के साथ मिलके काम करता है, अपना पैतृक जो व्यापार है वो करता है, तो निश्चित ही हम कृषि उत्पादकता को बढ़ा सकते हैं और उत्कृष्ट उत्पादकता को बढ़ा सकते हैं और देश और समाज को हम इस प्रकार से लाभान्वित कर सकते हैं। सो गांव में युवाओं का बड़ा महत्वपूर्ण योगदान है। जो युवा मित्र मेरे गांव में हैं, उन्हें अभी ग्रामीण विकास अर्थात रूरल डेवलपमेंट के लिए काम करना चाहिए। हम गांव को स्मार्ट विलेज कैसे बनाएं, हमें उस पर काम करना है। हम गांव में स्मार्ट क्लासेस कैसे चलाएं, जो शहरों से पलायन होकर घर गए हैं उन्हें, उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी है। जो लोग पढ़े लिखे हैं वो भी अभी गांव में उत्कृष्ट शिक्षा देकर अपने गांव को स्मार्ट विलेज के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं।
यह संभावना है। तो हम जिससे कहा जाता जाता है कि आवश्यकता ही प्रयोगों की जर्नी है, और जब समस्या आती है तो हर समस्या के साथ समाधान आता है, हर समस्या के साथ अवसर भी आते हैं। यहां पे हमारे पास बहुत सारे अवसर दिख रहे हैं कि गांवों को मजबूत करना है, यानी आधार को मजबूत करना है। यह अच्छी बात है कि पहले आधार को मजबूत करना है, पहले आधार को मजबूत करिए, फिर तना को मजबूत करिए, फिर डाली को मजबूत करिए, फिर पौधे और फिर पत्ते और फलों को मजबूत करिए, अपने आप मजबूत हो जाएंगे। लेकिन आधार को मजबूत करना आवश्यक है। तो इस समय युवाओं का काम यह है कि हम युवाओं को, लोगों में एक तो सकारात्मक मानसिकता को बढ़ाना है। भगवान गीता में कहते हैं कि उत्पत्ति होती है जहां पर नाश भी होता वहां होता, विकास जहां सके है ह्रास भी होता वहां होता है, जहां पर सौख्य है दुख भी वहां अनिवार्य है। कृति प्रकृति अविराम अपना नियम पूर्वक कार्य है। ये तो प्राकृतिक आपदा है, यह जीवन का अंत नहीं है। हरिवंश राय बच्चन की एक कविता है जो कहती है, नीड का निर्माण फिर फिर नेह का आह्वान फिर फिर, फिर से घोंसला बनाओ, फिर से रहो। हम उस चिड़िया से सीखें। बह उठी आंधी की नभ में छा गया सहसा अंधेरा, धूल धूसित बादलों ने भूमि को इस भांति घेरा, रात सा दिन हो गया फिर रात आई और काली, लग रहा था अब न होगा इस निशा का फिर सवेरा। लेकिन फिर भी नीड का निर्माण फिर फिर नेह का। चिड़िया का घोंसला कितनी बार टूटता है और चिड़िया कितने बार उसी परिश्रम से उतने ही मनोयोग से अपने घोंसले को बनाती है। क्यों? चिड़िया में आत्मनिर्भरता है, सेल्फ रिलायंट है। हमें उस चिड़िया से सीखना है, हमें उस चींटी से सीखना है जो अपने वजन से बड़ा भार अपने ऊपर ढो के लेकर चलती है, लाइन से चलती है, क्रमबद्ध तरीके से चलती है। आप उनका मार्ग अवरुद्ध करें तो अपना नया मार्ग बनाती हैं, परंतु अथक अथक चलती रहती हैं। निश्चित ही हमें इन दो पक्षियों से कुछ सीखना चाहिए, इनसे हमें आत्मनिर्भरता निश्चित ही सीखने को मिलेगी। प्रश्न आया है कि आज के युवाओं का भारतीय संस्कृति को पुराना व बेबुनियाद मानकर पाश्चात्य संस्कृति की ओर ढालना कितनी बड़ी समस्या है। ये युवाओं की ओर से ये प्रश्न आ रहे हैं, यह गर्व का विषय है और यह चिंता नहीं करने का विषय है, क्योंकि युवा यह अंतर समझ रहा है और जब युवा इस अंतर को समझ रहा है अर्थात देश सही डायरेक्शन में जा रहा है और देश सही हाथों में है। तो ध्रुव सिंह राजपूत जी का यह प्रश्न है, बड़ा ही बढ़िया प्रश्न है।
निश्चित ही पाश्चात्य संस्कृति ने भारतीय संस्कृति को लगभग नेस्तनाबूद करने का प्रयास किया है, जिसमें लॉर्ड मैकॉले की शिक्षा नीति भी कुछ हद तक, काफी हद तक उसमें सहायक सिद्ध होती रही है। और इस भाग दौड़ की जिंदगी में हमने भारतीय जनमानस या भारतीय मानसिकता या भारतीय संस्कृति और परंपराओं और संस्कृति को भूलकर हम उस पाश्चात्य संस्कृति की ओर अट्रैक्ट हो गए, की ओर बढ़ गए, बढ़ने लग गए। और यही कारण है कि इस तरह की समस्याएं हमें देखने को मिल रही हैं, जो निश्चित ही भारतीय समाज के लिए एक चिंता का विषय है। परंतु इस समय कोविड महामारी ने हमें यह भी सिखा दिया है, जब हम सब परिवारों में रह रहे हैं, देखिए प्रकृति जो करती है वो इस प्रकृति को बचाने के लिए, इस यूनिवर्स को बचाने के लिए करती है, इस ब्रह्मांड की रक्षा के लिए करती है। पोल्यूशन देश में बहुत बढ़ चुका था, पोल्यूशन की समस्या से पूरा देश जूझ रहा था, अब पूरा विश्व जूझ रहा था। कोविड के चलते पोल्यूशन का लेवल बहुत कम हुआ है और पूरे विश्व में एक तरह से सफाई हुई है, स्वच्छता की गई है। नेचर ने खुद स्वच्छता कर दी है, प्रकृति ने अपने स्तर पर सफाई कर दी है। प्रकृति अपना काम कर लेती है, प्रकृति अपना बैलेंस कर लेती है। तो हम प्रकृति को तो छोड़ें, प्रकृति को तो अपना काम है वो कर लेगी, परंतु हमारा काम होना चाहिए कि हम प्रकृति का संरक्षण करें, हम पर्यावरण को संरक्षित करें, पेड़ पौधों की रक्षा करें, वातावरण को सुरक्षित रखें, नदियों को सुरक्षित रखें, उन्हें पुनर्जीवित करें, वनों को पुनर्जीवित करें। जो हमारे जानवर हैं, पशु पक्षी हैं, हम उनकी रक्षा करें, उनकी व्यवस्था करें, क्योंकि हम सब मिलकर एक इकोसिस्टम है। युवाओं की जीत टीम में है। प्रश्न आया है पारस जी का, विदेशी इन्वेशन का भारत में प्रभाव। देखिए, भारतीय, भारत तो विश्वगुरु रहा है, पुनः विश्वगुरु है और आगे भी विश्वगुरु रहेगा, क्योंकि हमने, हम आ, किसी देश से कंपेयर नहीं करते हैं। हमें क्यों कंपेयर, गुरु शिष्य में कोई कंपैरिजन नहीं होता है। भारत तो विश्वगुरु है और विश्व का जो गुरु है वो किसी से कंपेयर नहीं करता है, अपनी तुलना नहीं करता है। सब हमसे सीखते हैं, सब हमसे सीखकर आगे बढ़े हैं, यह हमें पता है। और सबका पालन पोषण करना, सबको सही मार्ग दिखाना, यह हमारा कर्तव्य है, क्योंकि हम तो वसुधैव कुटुंबकम के मार्ग पर चलते हैं। यह देश, भारत देश, भारतवर्ष वसुधैव कुटुंबकम के मार्ग को प्रशस्त करता है, वसुधैव कुटुंबकम के मार्ग को मानता है।
तो जो भी अब बच्चा बदमाश हो गया तो उसको सुधारना किससे काम है? पेरेंट्स का ही काम है, गुरु का ही काम है। तो जो त्रुटियां हो रही हैं ग्लोबल स्तर पे, उनका सुधार भी भारतीय जनमानस की जिम्मेदारी है, हम भारतीयों की जिम्मेदारी है, क्योंकि हम विश्वगुरु हैं। सभी, सभी को शिक्षा देना, सभी को सही मार्ग दिखाना, वसुधैव कुटुंबकम के मंत्र को जन जन तक पहुंचाना, यह हमारा काम है। अगर कहीं समस्या आती है तो उसका समाधान करना भी हम युवाओं का ही, हम भारतीयों का ही काम है। प्रश्न आया है एक और धीरज सोनी जी का कि स्कूल, कॉलेज और प्रतियोगी परीक्षाओं में आज भी सही इतिहास नहीं पढ़ाया जाता है, इस समस्या का क्या हल है भाई साहब? इस समस्या का हल किया जा चुका है। नई एजुकेशन पॉलिसी, नई जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है उसको आप देखें, उसमें भारत का जो वास्तविक इतिहास है उसकी बात की गई है। भारत के वास्तविक इतिहास को पढ़ाया जाएगा। जो लुटेरे थे उनको लुटेरा ही कहा जाएगा, लुटेरे का गुणगान नहीं किया जाएगा। जो लुटेरे थे उनको लुटेरा ही कहा जाएगा, उनके गुणगान नहीं गाए जाएंगे। और भारतीय जिन्होंने देश समाज की रक्षा के लिए अपने प्राण, प्राणों को न्यौछावर कर दिया, जो आज भी इतिहास के पन्नों में कहीं गुम है, जिन्हें कोई नहीं जानता, उन्हें ढूंढ ढूंढ कर निकाला जाएगा। उनके वीरता और शौर्य की गाथा उनके वंशजों को बताया जाएगा, हमारी आगे आने वाली पीढ़ियों को बताया जाएगा, जिससे हमें अपने प्राचीन गौरव पर गर्व हो और हम परम वैभव तक पहुंच सक पाए। तो यह समस्या तो आपकी, इस समस्या का आपका समाधान हो चुका है। एक और प्रश्न आया है कि आज का युवा दुनिया के संसाधनों, आराम, विलासिता के लिए एक चूहा दौड़ में फंस गया है। गौरव तिवारी जी का प्रश्न है। देखिए, हम कितना भी भाग लें, कितना भी चल लें, लेकिन अगर हम अपने जड़ से जुड़े रहेंगे, भारत गांव का देश है, हम गांव से जुड़े रहेंगे, हम अपने पेरेंट्स, माता पिता से जुड़े रहेंगे, हम अपने गुरुजनों से जुड़े रहेंगे, हम अपने मित्रों से जुड़े रहेंगे, तो हमारे लिए कोई समस्या नहीं है। संसाधनों का उपयोग तो करना ही है। आर्थिक दृष्टि से भारत को अगर मजबूत करना है तो चीन के जैसे हमें भी कई तरह के छोटे मोटे बड़े उद्योग धंधे शुरू करने पड़ेंगे, जहां तक खिलौने से लेके एयरक्राफ्ट तक प्रोड्यूस किया जाए, बनाया जाए। हम इन संसाधनों को विश्व समुदाय को बेचेंगे भी, उनको देंगे भी, और व्यापारिक गतिविधियां भी होंगी। व्यापार भी एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है राष्ट्र के निर्माण के लिए। व्यापारिक आर्थिक गतिविधियों का होना आवश्यक है।
इसलिए हमें इन पे भी ध्यान केंद्रित करना है, इनको भी मना नहीं कर सकते हैं, इनके साथ हमें चलना है। प्रश्न आया है कि कम्युनिस्ट का इतिहास में प्रभाव। निश्चित ही जो पुरानी सरकारें रही हैं आजादी के बाद से, उनकी मानसिकता का यह प्रभाव है। जो गुलामी की दास्तान में बधे गुणगान करने वाले लोग जो सरकार में आ गए थे, जिनके कारण इस देश में कई समस्याओं का उद्भव हुआ और जनमानस ने उसे झेला भी है, जिसमें आरक्षण भी एक समस्या के रूप में थी। जो श्री बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी की परिकल्पना कुछ और थी, परंतु सरकार की मंशा ठीक न होने के कारण आरक्षण की नीति को सही रूप से इंट्रोड्यूस नहीं किया गया और बाबा साहब के सपनों को चूर चूर कर दिया गया। यह भी हमारे लिए डिस्कशन का विषय है, हम युवाओं को जानने का की बात है कि किस प्रकार जो सरकार दृष्टिहीन सरकार थी, एक दिशाहीन सरकार थी, जिन्होंने लंबे समय तक शासन किया परंतु देश को वो दिशा नहीं दे पाए। गरीबी मिटाओ का नारा लगाते रहे परंतु गरीब गरीबी मिटा नहीं पाए। अब जो सरकार है, अब जो नेतृत्व है, वो राष्ट्र पुनर्निर्माण के लिए काम कर रही है। कई ऐसे पेंडिंग चीजें जो लंबे समय से जिन पे मात्र राजनीति होती थी, उनका समाधान किया जा रहा है। देश को संगठित किया जा रहा है, देश को एक किया जा रहा है। और जब देश एक होगा तो बहुत सारे काम होंगे, बहुत सारी उत्पादकता होगी, बहुत सारे न्यू आइडियाज पे काम होंगे और हमारा देश पुनः विश्वगुरु भारत के नाम से जाना जाएगा। इजराइल एक छोटा सा देश है, परंतु तकनीकी एवं विज्ञान के क्षेत्र में, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के क्षेत्र में इजराइल का कोई सानी नहीं रहा है। इजराइल ने स्वयं को आत्मनिर्भर बना लिया है। बस भारत को भी, हम युवाओं को मिलकर अपने देश को पुनः विश्वगुरु बनाना है और आत्मनिर्भर बनाना है। प्रश्न आ रहा है Bharat Youth Forum की ओर से कि भाई साहब, आज के युवा वेस्टर्न इन्फ्लुएंस की वजह से अपनी भारतीय संस्कृति को भूलते जा रहे हैं, उन्हें कैसे बदल सकते हैं? घर वापसी करनी है। घर वापसी करना आसान है। समय हमें, अब देखिए, हम भी उसी मिट्टी से बने हुए हैं, उसी क्षितिजल पावक अगन समीरा से बने हुए हैं। हम ही, हम भी उन्हीं पंचतत्वों से बने हुए हैं, वो भी उन्हीं पंचतत्वों से बने हुए हैं। हाँ, ये है कि वो पथभ्रष्ट हो चुके हैं, हम उन्हें समय दें, समय के साथ वो हमारे पास वापस आएंगे, हमारे ही हैं, कहीं बाहर के नहीं हैं। और ये इन्फ्लुएंस बहुत दिन तक नहीं रहेगा। कोविड ने हमें बता दिया है, बहुत दूर की बात मैं नहीं करूंगा, कोविड ने ही हमें बता दिया है कि भारतीय संस्कृति कितनी महत्वपूर्ण है। शासन भी प्रयास कर रहा है, आज घर घर आप देख रहे हैं कि लॉकडाउन में हमने रामायण, महाभारत ऐसे धारावाहिक जो बंद हो चुके थे एक लंबे अरसे पहले, श्री कृष्ण, विष्णु पुराण, जो हमारी, हमारा इतिहास है, जो हमारा आधार है, हमने उनको इस लॉकडाउन के दौरान देखा है। सरकार की ओर से पूरे प्रयास जारी हैं। हमने परिवार में लॉकडाउन के कारण हमें परिवार में भी रहा है, माता पिता के साथ लंबा समय बिताया है। निश्चित ही मानसिकता बदलेगी। जो इन्फ्लुएंस हो चुके हैं वो फिर से इन्फ्लुएंस हो जाएंगे, क्योंकि वो थे तो हमारे ही। तो जो हमसे वेस्टर्न कल्चर से इन्फ्लुएंस होकर चले गए हैं वो इन्फ्लुएंस होके आ भी जाएंगे। बस हमारा प्रयास जारी रहे और हमें विश्वगुरु बनना है और भारत विश्वगुरु है और गुरु को गुरु के रूप में ही रहने दिया जाए तो ठीक है। सेकुलरिज्म पे आपका प्रश्न आया है, वसुधैव कुटुंबकम पे प्रश्न आ रहा है। वसुधैव कुटुंबकम तो हमारे मूल में है। भारत न सीमा का हमारे देश ने विस्तार चाहा है, क्योंकि हम तो वसुधैव कुटुंबकम के मंत्र को मानते हैं। समस्त वसुधा हमारा परिवार है। न सीमा का हमारे देश ने विस्तार चाहा है, किसी के स्वर्ण पर हमने नहीं अधिकार चाहा है, मगर यह बात कहने से न चूके हैं न चूकेंगे, लहू देंगे मगर इस देश की माटी नहीं देंगे। हम अपना सब लेके रहेंगे। जो अखंड भारत है वो तो अखंड भारत तो भारत ही है, वह हमारा है। बाकी जो हमारा नहीं है वो भी हमारा ही, हमारा ही परिवार है। कहीं ना कहीं वो हिंदू संस्कृति से ही निकले हुए लोग हैं, कहीं ना कहीं वो भारतीय संस्कृति से प्रभावित लोग ही हैं। आज देश का युवा है, भारतीय युवा कहां नहीं है। इसरो से लेकर नासा तक विदेशी हॉस्पिटल्स में डॉक्टरों की संख्या गिनिए, भारतीयों अधिकतर भारतीय मिलेंगे। विदेशी कंपनियों में IT expert ढूंढिए, अधिकतर भारतीय मिलेंगे। हमें अपनी मेधा शक्ति पे गर्व होना चाहिए। हम युवाओं को अपनी मेधा शक्ति पर गर्व होना चाहिए। भारत प्रारंभ से ही अपनी मेधा शक्ति के बल पर विश्व का नेतृत्व करता आया है और पुनः भारत विश्व का नेतृत्व करने जा रहा है।
इस समय आत्मनिर्भरता के द्वारा हम फिर से देश का और पूरे विश्व का नेतृत्व करने वाले हैं। आदित्य जी का प्रश्न आ रहा है, कई लोग सेकुलरिज्म के नाम पे हिंदू देवी देवताओं के बारे में आपत्तिजनक टिप्पणी करते हैं, इनकी मानसिकता कैसे बदला जा सकता है? हमारे कहावत है, गुड़ रहेगा तो अंधेरे में भी मीठा लगेगा। गुड़ को प्रकाश की आवश्यकता नहीं है। गुड़ जो होता है, मीठा गुड़ जो होता है, वो हम अंधेरे में भी खाएंगे तो मीठा ही लगेगा, उजाले में भी खाएंगे तो भी मीठा ही लगेगा। जो टिप्पणियां कर रहे हैं उनके भी मन में ये भाव अवश्य होगा कि हम जो टिप्पणी कर रहे हैं वह ठीक टिप्पणी नहीं है। वो भी वापस आएंगे। भारत तो सबको आप, आप, अपने में समाहित करने वाला देश है। इदम राष्ट्राय स्वाहा, इदम राष्ट्राय दन्नवम। हमारा जो कुछ है वो राष्ट्र का है और राष्ट्र से बढ़ के कुछ भी नहीं है। जो लोग हैं वो राष्ट्र के लोग हैं, हमारे अपने लोग हैं, चाहे वो बुरे हैं या भले हैं, उन्हें सही राह पे लाना हमारा काम है। हम राइट डायरेक्शन में काम करते जाएंगे देश और समाज के लिए तो निश्चित ही उसका प्रभाव समाज से पड़ेगा। और कहा जाता है कि रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। रसरी, रस्सी जो होती है, जब हम कुएं से पानी निकालते हैं, रस्सी चूंकि बार बार कुएं में जाती है, पानी भर के बाहर निकलती है, जाती है, उसके घिसने से कुएं पर भी निशान बन जाता है। रस्सी नाजुक होती है, कुएं का प्लास्टर मजबूत होता है, वहां भी निशान बन जाता है। कंटिन्यूटी बनाए रखें, उन्हें प्रभावित करते रहें, उन्हें अपने सेवा कार्य से प्रभावित करते रहें, उन्हें अपने बौद्धिक संपदा से प्रभावित करते रहें, उनका मार्गदर्शन देते रहें, उन्हें छोड़े नहीं, उन्हें अलग थलग न होने दें, उन्हें साथ लेके चलें। निश्चित ही वो आपके अपने हैं, हमारे अपने हैं और हम उनको अपने साथ लेके जाएंगे। युवा देश की बड़ी शक्ति है, भाग्य जगाने वाली, दिल ही नहीं दिमागों में भी आग उगलने वाली। और कलम की जो ताकत है, हम अच्छा लिखें, अच्छा पढ़ें, अच्छा बोलें, अच्छा समाज की अच्छाई के लिए काम करें, अपना समय देश और समाज के लिए दें। निश्चित इस कोविड के टाइम पे हम लोगों ने काफी, मैं चूंकि कुछ युवाओं के साथ जुड़ा हुआ हूं, युवा मित्रों के साथ, जो इंदौर में इस समय कोविड नाइन्टीन के चलते वॉर रूम क्रिएट किया गया था, जिसे हम युवाओं ने ही मिलकर मैनेज किया। मैं उसको कोऑर्डिनेशन कर रहा था।
यह वह समय था जबकि घर से पेरेंट्स बच्चों को निकलने के लिए मना करते थे, परंतु उसी में से कुछ युवा जो देश और समाज के लिए काम करना चाहते थे वो निकल के बाहर आए, पूरी सुरक्षा के साथ सेवा की और आज हम निश्चिंत हैं कि हाँ, हमने देश और समाज के लिए कुछ किया। आज का युवा स्वार्थी हो गया है, अपना स्वार्थ ढूंढते हुए भारत से दूर होते जा रहे हैं, दूसरे देशों को अपनी सेवा देने लगे हैं। इसमें कोई बुराई नहीं है, इसमें कोई बुराई नहीं। जब हम वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं और हमने पूरे विश्व को अपना मान लिया है, भारतीय मानसिकता, भारतीय बौद्धिक जो आयाम है वह नहीं छूटने चाहिए। बाकी आप सेवा कहीं भी दे सकते हैं, परंतु हमारी जो भारतीय मानसिकता है, जो भारतीयता का विचार है, जो भारतीय संस्कृति है, भारतीय सभ्यता है, भारतीय आचरण है, उसका त्याग नहीं होना चाहिए। अगर हमारा आधार मजबूत है तो यह समस्या नहीं आएगी जो यहां प्रश्न में लिखा गया है। तो निश्चित ही आप तक मेरी बात पहुंच गई है। तो युवाओं ने समय समय पर देश और समाज के लिए जो काम किया है और वंदनीय है और वह श्लाघनीय भी है। हमें उस पर और हम क्या-क्या कर सकते हैं आत्मनिर्भरता को प्राप्त करने के लिए हम लोगों से डिस्कशन करें जो विभिन्न टॉपिक्स हैं, खासकर हम लोकल समस्याओं की बात करें। मैं इस समय जो, जो युवा इसमें जुड़े हुए हैं, मैं उनसे निवेदन करूंगा कि हम लोकल समस्याओं को समझें। हर क्षेत्र की अपनी निजी लोकल समस्या होती है, उन निजी लोकल समस्याओं के समाधान के यत्न ढूंढें, उन समा-, उन समस्याओं के समाधान का लोकल यूज ढूंढें। वोकल फॉर लोकल मॉडल की हम बात करें, लोकल स्टार्टअप्स को हम प्रमोट करें, लोकल स्टार्टअप्स को हम एक, एक अच्छा पोजीशन दें, उनके बारे में हम लोगों को ब्रांड की बात हम छोड़ दें, ब्रांड से हम दूर हो जाएं। आत्मनिर्भरता करने का, आत्मनिर्भर भारत बनाने का यह सबसे महत्वपूर्ण कदम है कि हम सभी इनोवेट करें, अधिक से अधिक स्टूडेंट्स इनोवेट करें, अधिक से अधिक स्टूडेंट स्टार्टअप्स करें, अधिक से अधिक स्टूडेंट्स कुछ नया क्रिएट करें, नए इन्वेंशंस करें। जो नई शिक्षा नीति वो भी यही बताती है। नई शिक्षा नीति को मैं पढ़ रहा था, उसमें कुछ विषय ऐसे आए हैं, कुछ चीजें जो अभी आपने देखा हो क्लासेस का हम किस प्रकार से बाइफर्केशन किया गया है कि अगर, अगर हम कॉलेज स्तर पे आ जाए कि हम युवाओं की बात कर रहे हैं, वहां पर यह देखा गया है कि डिग्री जो थ्री इयर्स प्रोग्राम है उसमें हर साल एग्जिट कर दिया गया है कि आप फर्स्ट ईयर पढ़ के भी एग्जिट हो सकते हैं, सेकेंड ईयर पढ़ के भी एग्जिट हो सकते हैं, थर्ड ईयर पढ़ के तो आपको होना ही है। यानी आप जब चाहें तब आप एग्जिट कर सकते हैं और हर साल आपको सर्टिफिकेशन है। फर्स्ट ईयर अगर आप पूरा करते हैं तो you will get certificate program, second year if you are completing you will get diploma program, and third year you are completing you will get the degree program. इसमें फायदा क्या है? अगर मेरे मन में कोई ऐसा विचार आता है, कोई वंडरफुल आइडिया आता है कि मैं एक स्टार्टअप करना चाहता हूं, मैंने ग्रेजुएशन में एडमिशन ले लिया है, अब मैं तीन साल के लिए फंस गया, लेकिन अब क्या है, नई शिक्षा नीति ने इस रास्ते को आसान कर दिया है। आपको जब आइडिया आया तब आप इनोवेट करिए, तब आप बिजनेस अपना खड़ा कर लीजिए और देश को आगे बढ़ाइए। आदित्य जी का प्रश्न आया है कि वो लोग अंग्रेजी में बात करें तो वो कूल, और हम मातृभाषा में बात करें तो हम नमा नमाकूल। इस परिवर्तन को लाने की बहुत शिक्षा नीति में यह बात की जा चुकी है। राष्ट्रीय शिक्षा, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में यह बात कही गई है कि प्राइमरी स्तर तक की पढ़ाई लोकल लैंग्वेज में भी होगी, हमारी भारतीय भाषाओं में होगी, मातृभाषा में होगी, जिससे मातृभाषा मजबूत बनेगी, हमारी निज भाषा मजबूत बनेगी। ध्रुव जी का प्रश्न भी इसमें आ गया कि हमारे ही देश के कुछ युवा हमारे ही देश में हमारी मातृभाषा का अपमान कर रहे हैं। निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, बिना निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं को सूल। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की पंक्ति है कि निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल। हमारी भाषा में उन्नति अगर होती है, अगर भाषा की उन्नति होती है, वही सभी प्रकार की उन्नतियों का मूल है। जब तक निज भाषा यानी भारत, हमारी भाषाओं का को हम नहीं उन्मुक्त और नहीं बढ़ा सक पाएंगे, तब तक हम समाज में कोई स्थान या उच्च स्थान नहीं प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए निज भाषा उन्नति महत्वपूर्ण है। अपनी भारतीय भाषाओं को बढ़ाएं, उन्हें प्रमोट करें। चीन से सीखिए, चीन में फेसबुक बैन बैन है, चीन में व्हाट्सएप बैन है, चीन में कई ऐसी चीजें बैन है। चीन अपनी भाषा में काम करता है, चाइनीज लैंग्वेज में काम करता है। चीन आगे है ना, महाशक्ति के नाम से जाना जाता है। तो हम अपनी लोकल भाषा, हमें दूसरों से क्या मतलब है, हम तो स्वयं अपनी भाषा में बात करें। जब हमारे देश के भूतपूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी जाके यूएनओ में हिंदी में बात करके आ सकते हैं, तो हमें अपनी भाषा पे कोई अभिमान क्यों नहीं है? और जिनको नहीं है उनको न रहे, हमें होना चाहिए। हमें गर्व है कि हम अपनी भाषा में बात कर सकते हैं। भाषा सीखने में कोई बुराई नहीं है, विभिन्न भाषाएं सीखें।
स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी कई भाषाओं के ज्ञानी थे, जो हम युवाओं के प्रेरणा स्रोत भी हैं, कवि भी थे, भारत रत्न सम्मान भी मिला है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को देखिए, वो भी हम युवाओं के प्रेरणा स्रोत हैं। अपनी भाषा का ज्ञान, अपने संस्कारों का, अपनी सभ्यता का, अपनी संस्कृति का अगर हमारे साथ रहेगा तो ही हम उन्नति कर सक पाएंगे, अन्यथा उन्नति संभव नहीं है। निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल। तो यह तो हमें ध्यान में रखना ही है। तो जो पथभ्रष्ट हैं या जो दिग्भ्रमित हो चुके हैं उन्हें मार्ग पर ले आना भी हमारा काम है, क्योंकि हम राष्ट्र पुनर्निर्माण के कार्य में लगे हैं। हम सब राष्ट्र पुनर्निर्माण के कार्य में लगे हैं। मधुसूदन राय जी का प्रश्न है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग युवाओं को कितनी को किसानी से जोड़ने का एक बेहतर विकल्प है। अगर युवा आगे अगर किसानों की समस्याओं का हल निकाल तो निश्चित ही, मैंने अभी आपको बताया कि जो पलायन हुआ है वो लोग शहरों से गए हैं, थोड़े अपडेटेड वर्जन के लोग हैं। अब वो गांवों का विकास करें, उत्कृष्ट खेती करें, उत्कृष्ट हाई एंड टेक्नोलॉजी का यूज करें। आजकल तो फार्मिंग के कई तरीके आ गए हैं और कोई आवश्यक नहीं है कि डायरेक्टली आप कृषि से ही जुड़े। कृषि से आधारित कई ऐसे उद्योग भी हैं जो खाद्य प्रसंस्करण के उद्योग भी हैं, जिन्हें फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री इंडस्ट्री कहा जाता है। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के रूप में आप आगे बढ़ सकते हैं। आप पापड़ बना सकते हैं, आप मसाले पैक कर सकते हैं, आप वेजिटेबल्स की ग्रेडिंग कर सकते हैं, आप एक सप्लाई चेन मॉडल डेवलप कर सकते हैं कि हम किस प्रकार गांवों से शहरों तक माल को भेजेंगे, किसानों को वाजिब दाम मिले, इसके लिए हम कृषि की गुणवत्ता में कैसे सुधार कर सकते हैं, हम किस प्रकार साइज के आधार पर, क्वालिटी के आधार पर एग्रीकल्चरल प्रोड्यूसर्स का ग्रेडिंग कर सकते हैं, अलग-अलग पैकेजिंग कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग उसका मूल्य निर्धारण कर सकते हैं और किसान को लाभ प्रदान कर सकते हैं। किसान की आय दुगुनी तिगुनी चौगुनी होनी चाहिए, क्योंकि किसानी हमारे देश के आधार है और आधार को मजबूत करना आवश्यक है। और यही कारण है कि वर्तमान हमारे प्रधानमंत्री जी ने एग्रीकल्चर को भी इस कोविड में काफी एक महत्व दिया है और बड़ा ग्रांट सैंक्शन किया है। एमएसएमई को भी काफी महत्व दिया गया है, एक बड़ा ग्रांट सैंक्शन किया गया है। स्टार्टअप्स में लेंडिंग को प्रायोरिटी कर दिया गया है, यानी स्टार्टअप के क्षेत्र में अगर कोई लेंडिंग लोन के लिए जाता है तो उसको प्रायोरिटी लेंडिंग में रखा जाएगा। यानी if you are having wonderful idea and you want to start a business, whatever it may be, it may be any startup in your rural area or city area or semi urban or suburban, anywhere, and you want to start the business and you want some loan, government is ready to give you, banks are ready to give you loans. Single window system का मॉडल भी गवर्नमेंट ने शुरू किया है। तो निश्चित ही ऑर्गेनिक फार्मिंग एक बड़ा विकल्प है।
फार्मिंग के कई प्रकार से हम उसमें इनोवेटिव और भी मॉडल्स हैं, जैसे जब हम एक्वापोनिक की बात करते हैं या आ, कुछ ऐसे वर्टिकल गार्डनिंग की बात करते हैं कि हम बालकनी में ही, घर के बालकनी में, शहरों में भी हम वर्टिकल गार्डनिंग करें जिसमें हम तरह तरह की फल सब्जियां लगाएं जो ऑर्गेनिक भी हों और सुंदरता भी बढ़े और ऑक्सीजन भी मिले। तो ऐसे कई इनोवेटिव अप्रोचेस हैं जिस पे काम किया जा सकता है और यह युवा देश में कर भी रहा है। ऐसा नहीं कि देश में इनोवेशन नहीं हो रहे या देश में शोध नहीं हो रहे हैं। स्टार्टअप इंडिया हुआ, अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग हुआ, ऐसे कई इनिशिएटिव, डिजिटल इंडिया हुआ, एसटीपीआई हुआ, ईडीआई हुआ, ऐसे कई संस्थान भी हैं जो देश में उद्यमिता को बढ़ाने के लिए, entrepreneurship and startup skill development को बढ़ाने के लिए काफी आगे हैं। और स्किल्स के माध्यम से हम किस प्रकार अपने स्किल को एक प्लेटफॉर्म दें। हर व्यक्ति को कोई ना कोई एक स्किल आती है। अगर आपको बांसुरी वादन आता है तो आप बांसुरी वादन में एक महारत हासिल करें और ये स्किल आपको आनी चाहिए। उस स्किल में आपको महारथी बन जाए, वो भी एक कमाने का जरिया हो सकता है। जैसे नृत्य है, गायन है, म्यूजिक है, डांस है, सिनेमा एक्टिंग है, रेडियो जॉकी है, ऐसे कई अवसर हैं जिन अवसरों में हम युवाओं को आजमाना चाहिए। और इन क्षेत्रों में युवाओं ने काफी काम किया है। हम युवाओं ने ही माइलस्टोन स्थापित किए हैं, तो कोई नई बात नहीं है। राष्ट्र पुनर्निर्माण में स्वामी विवेकानंद से लेके आज तक जितने भी युवा हुए हैं, सबने क्रिएटिव कुछ किया ही है, दिया ही है देश और समाज को। चाहे वो रामायण काल हो, चाहे वो महाभारत काल हो, वहां भी युवाओं ने देश और समाज के लिए काम किया है, देश और समाज को कुछ नया दिया है। तो हमें, चाहे वो हमारे स्वतंत्रता संग्राम हो, जहां पे हमारे क्रांतिकारियों ने, हमारे अपनों ने इस देश और समाज को अपने प्राणों की आहुति दी है, देश को स्वतंत्र करने के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है और हमको स्वतंत्रता प्रदान की है, हम उनके आभारी हैं। तो यह गर्व का विषय है। तो यह एक परिपाटी है जो युवाओं की चलती आ रही है और यह आगे भी रहेगी जब जब देश को आवश्यकता पड़ेगी। राष्ट्र पुनर्निर्माण के लिए युवाओं का योगदान हमेशा रहेगा और युवा को आगे बढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि युवा ऊर्जा देश के को एक नया डायरेक्शन देगी और ऊर्जावान बनकर हम देश का नेतृत्व करेंगे। और हमें गर्व का विषय हमारे लिए है कि हमारा देश सबसे बड़ा और बड़ी जनसंख्या का युवा देश है और एक युवा देश है जो अपने संसाधनों के आधार पर, अपनी बौद्धिक संपदा के आधार पर, अपने पुरानी परिपाटी, पुराने गौरव के आधार पर पुनः विश्वगुरु बनने की क्षमता रखता है, विश्व को एक नई राह दिखाने की क्षमता रखता है। तो हम, हमें गर्व है कि हम उस देश के वासी हैं और वहां पे हम अपना जीवन यापन कर रहे हैं। मित्रों, अंत में यही कहूंगा, कोविड के पश्चात हमें देश से कुछ लेना नहीं है, देश को देना है। देने के लिए तैयार रहिए, क्योंकि अगर हम पीछे हटे तो हमारा देश बहुत पीछे हट जाएगा। यह समय कुछ ऐसा ही है जैसा कि स्वतंत्रता के समय उन्नीस सौ सैंतालीस में जो स्थिति थी, हम उस समय अंग्रेजों से लड़ रहे थे, हम इस समय इस महामारी से लड़ रहे हैं। हमें अपने देश को बचाना है। युवाओं में जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो अधिक होती है, इसलिए युवा ही आगे निकल कर आए हैं और कोविड नाइन्टीन को मिटाने के लिए जो भी सेवा किया है, कई ऐसे संगठन हैं, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से मैं जुड़ा हुआ हूं। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के साथ मिलकर हम लोगों ने काफी स्क्रीनिंग किया है, पेशेंट्स की स्क्रीनिंग की है। सेवा भारती का कार्य सराहनीय है। सेवा भारती ने देश और समाज के लिए कितना काम किया है इस कोविड के चलते अगर आप देखें तो आपको दिखेगा। स्टूडेंट फॉर सेवा ने एक बहुत बड़ा काम किया है। इन संगठनों ने राष्ट्र के लिए काम किया है क्योंकि ये युवाओं, युवाओं को एक सही राह दिखाने वाले संगठन हैं और देश और समाज को इस समय ऐसे संगठनों की आवश्यकता है। और देश हमें देता है, बिल्कुल सही, देश हमें देता है सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखें। शुभम जी अभी लिख ही रहे थे और मैं ये बोलने ही आया था। तो हम सब जाति धर्म इन सबसे ऊपर उठें और हम भारतीय हैं, भारत हमारी माता है, हमें अपने देश को बचाना है, हमें अपने देश को पुनः सुसज्जित करना है, हमें अपने देश में जितने भी समस्याएं आई हैं उन समस्याओं में अवसर ढूंढना है, उन अवसरों अपॉर्चुनिटीज को स्टार्टअप्स में क्रिएट करना है, स्टार्टअप्स क्रिएट करना है, स्वयं को आत्मनिर्भर बनाना है, अपने देश को आत्मनिर्भर बनाना है, समूचे विश्व को वसुधैव कुटुंबकम का मंत्र उन तक पहुंचाना है, पूरे विश्व में को निरोग करना है। आयुर्वेद आज बहुत महत्वपूर्ण रोल में है। निश्चित ही आयुर्वेद के क्षेत्र में कई ऐसे स्टार्टअप्स क्रिएट किए जा सकते हैं जो हम युवाओं के द्वारा देश और समाज को और स्वस्थ भारत बनाने की जो परिकल्पना है उसे हम मूर्त रूप दे सकते हैं। समूचे विश्व को आयुर्वेद एक नया राह दिखा सकता है, आयुर्वेद की तरफ पूरा विश्व देख रहा है। तो युवाओं आइए हम इस देश को, इस समाज को, इस विश्व को पुनः से एक नई राह दिखाने के लिए तैयार रहें। हम वर्तमान समस्याओं से जूझने के लिए कमर कसे तैयार रहें। युवजनों जागो जगाओ देश का नारा हम लेकर चलें। वो मनुपुत्र जाग, वो मनुपुत्र जाग, अब न देख मीठे स्वप्न, निद्रा तू त्याग। हम निद्रा को त्यागें, देश और समाज के लिए काम करें और देश को हम पुनः विश्वगुरु बनाएं, उस परम वैभव तक पहुंचाएं। यही हमारी संकल्पना होनी चाहिए, यही भारत माँ की सच्ची पूजा होगी। और आज भारत के चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर इससे बड़ा संकल्प कुछ और नहीं होगा। तो आइए आत्मनिर्भर भारत की ओर कदम बढ़ाएं, देश को सशक्त बनाएं, वोकल फॉर लोकल के मंत्र को जन जन तक पहुंचाएं और भारत माता की जय का नारा लगाएं और हम सब आगे बढ़ें। यही हमारी संकल्प ना हो और इसी मंत्र को लेकर हम सब आगे बढ़ें। मैं एक बार पुनः आप सभी को धन्यवाद देना चाहूंगा। मैं Bharat Youth Forum को धन्यवाद देना चाहूंगा जिन्होंने मुझे यहाँ पे आमंत्रित किया और मुझे यह अवसर दिया कि आज देश के चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मैं युवाओं से बात कर सक पाया और मैंने अपने विचार राष्ट्रहित में आप तक पहुंचाए हैं। निश्चित ही आप तक मेरी बात पहुंच सक पाई होगी। मैं एक बार पुनः आप सबको धन्यवाद देना चाहता हूं। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद।